Hi guys, welcome to Study Skill Success. NTA यानी कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी द्वारा neet ug 2023 को लेकर नई गाइडलाइन जारी की गई है। उन्हीं गाइडलाइन पर आज हम चर्चा करेंगे कि गाइडलाइन है क्या और किसके रिगार्डिंग है। सो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यार आप सभी स्टूडेंट्स के लिए। सो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा एंड चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेडिकल एजुकेशन के रिगार्डिंग जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। चलिए बात करते हैं नई guidelines पर। तो सबसे पहले ये जो guidelines जारी की गई हैं वो आपकी की गई हैं आपके बोनस मार्क्स को लेकर, ठीक है। बोनस मार्क्स जो है उसको लेकर ये जो guidelines है वो जारी की गई है। एक एक करके देखते हैं, चार गाइडलाइन है कि है क्या। सबसे पहली है एनी टू ऑप्शंस करेक्ट। जैसा कि आपको पता है कि आपको कोई भी एग्जाम में क्वेश्चन मिलता है उसके चार आंसर होते हैं, ए, बी, सी और डी। इनमें से अगर किसी क्वेश्चन में दो आंसर्स करेक्ट हैं, जैसे कि ऑप्शन ए और ऑप्शन बी दो आंसर करेक्ट हैं, तो उस कंडीशन में किन को बोनस मार्क्स मिलेगा? उस कंडीशन में सिर्फ उन्हीं स्टूडेंट्स को बोनस मार्क्स मिलेगा जिन्होंने इन दोनों में से किसी एक ऑप्शन को करेक्ट, क्लिक किया है, ठीक है, मतलब अटेम्प्ट किया है। यानी कि एक स्टूडेंट है जिसने ऑप्शन नंबर ए करेक्ट किया, लेकिन ऑप्शन तो दोनों करेक्ट है, तो उस कंडीशन में उस स्टूडेंट को क्या मिलेगा? उस स्टूडेंट्स को बोनस मार्क्स मिलेगा। अगर किसी स्टूडेंट्स ने ऑप्शन बी करेक्ट किया है, किन करेक्ट तो दोनों है, तो उसमें भी बोनस मार्क्स मिलेगा। अगर कोई स्टूडेंट है जिसने ऑप्शन सी या फिर डी करेक्ट किया है तो उस कंडीशन में उस स्टूडेंट को बोनस मार्क्स नहीं मिलेगा। अगर आप में से किसी स्टूडेंट ने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट ही नहीं किया, यानी कि इस क्वेश्चन को स्किप कर दिया, तो भी आपको उस कंडीशन में बोनस मार्क्स नहीं मिलेगा, ठीक है। पहले क्या होता था, सबको मिलता था तो फिर उसका रिजल्ट पर इफेक्ट नहीं पड़ता था, लेकिन अब चेंज हो गया है सिनेरियो, तो रिजल्ट पर भी बोनस मार्क्स का इफेक्ट डेफिनेटली देखने को मिलेगा। तो पहला क्लियर है, ठीक है। दूसरे पर बात करते हैं, ऑल ऑप्शंस करेक्ट। अगर इसमें से ऑल ऑप्शंस करेक्ट हैं, ऐसी कंडीशन आती है, तो आपने अगर क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया है तो आपको बोनस मार्क्स मिलेगा, अटेम्प्ट नहीं किया तो बोनस मार्क्स नहीं मिलेगा, सिंपल। तीसरी है nta डिक्लेयर रॉन्ग क्वेश्चन। ये थोड़ा क्या है कि nta अपनी गलती कभी मानता नहीं है, लेकिन फिर भी nta ने डाल दिया है कि इस nta ने बोला है कि ऐसी सिचुएशन आती है जिसमें nta ये मानता है कि उसके द्वारा दिया गया क्वेश्चन इनकरेक्ट है, तो उस कंडीशन में सभी स्टूडेंट्स को जो है वो बोनस मार्क्स दे दिया जाएगा, लेकिन ये होने नहीं वाला। ऑप्शन नंबर चार, जो गाइडलाइन नंबर चार है, क्लोज नंबर फोर, उसमें सेक्शन बी के रिगार्डिंग दिया गया है। सेक्शन आपका पेपर दो सेक्शंस में डिवाइड है, सेक्शन ए और सेक्शन बी। सेक्शन ए में थर्टी फाइव क्वेश्चंस और थर्टी क्वेश्चंस और सेक्शन बी में आपके फिफ्टीन क्वेश्चंस है, जिसमें से कोई टेन क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने हैं। मान लीजिए एक दो तीन चार ऐसे करके पंद्रह क्वेश्चन है। आप में से किन्हीं स्टूडेंट्स ने क्या किया, पहले चार क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए और बाद में लास्ट के छः क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर दिए, लेकिन बीच का कोई क्वेश्चन जो है वो उसमें क्वेरी आ जाती है और उसमें दो ऑप्शंस करेक्ट रहते हैं, तो उस कंडीशन में क्या होगा, आपने अटेम्प्ट तो नहीं किया ना, तो अटेम्प्ट नहीं किया तो मतलब आपको बोनस मार्क्स नहीं मिलेंगे।
ठीक है, अगर एक क्वेश्चन में क्वेरी आती है सेक्शन बी में और उस क्वेश्चन को आपने अटेम्प्ट किया है तो उस कंडीशन में आपको बोनस मार्क्स मिलेगा। उस कंडीशन में बोनस मार्क्स तभी मिलेगा जब ये तीनों रूल्स फॉलो हो रहे हों। ठीक है, जो ऊपर में मैंने आपको बताया ये दोनों रूल्स कि उसके ऑप्शंस आपने करेक्ट किए हों वगैरह वगैरह, ये जो वाला जो सेक्शन मैंने आपको बताया था वो अगर आप फुलफिल कर रहे हैं तभी उस कंडीशन में आपको बोनस मार्क्स मिलेगा, अदरवाइज आपको इस कंडीशन में भी बोनस मार्क्स नहीं मिलेगा। थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो गया, लेकिन मैंने जितना हो सके ईजिली ईजी वे में इसको समझाने की कोशिश की है। बाकी आपको क्वेरी रहती है तो आप कमेंट कर सकते हैं, अदरवाइज मेरे Telegram channel study skill success पर भी मुझसे इसके रिगार्डिंग क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। बाकी वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। nta का ये guidelines है वो आपको कैसी लगी, क्या आपसे इस-, इससे संतुष्ट है तो भी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी ऐसी ही वीडियोस आगे भी आपको मिलती रहेगी, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं यार नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good luck and have a nice day.